मैं आई हूँ कुंगशी की सब्ज़ी उठाने आज। अब इसको अच्छी तरह से धो लेते हैं।
Hold me close till I get up. Time is.
नमस्कार फ्रेंड्स, मैं आज आप लोगों के सामने लेके आई हूँ bichchu butti ka saag। और ऑलरेडी ऐसे तो ये घास होता है, इसका साग बनता है, बहुत ही टेस्टी साग बनता है और हेल्दी भी होता है, औषधि गुण होता है। और ये पाया जाता है पहाड़ों में बहुत अधिक मात्रा में। और देख सकते हैं आप इसको कंटीलीदार होती है। मैं चिमटे से कैसे उठा रही हूँ, हाथ से अगर आप छुएंगे तो एक ये लग जाएगा और बहुत ज़्यादा पेन होगी इससे। और पानी की बीच तो बहुत ही ज़्यादा पेन होती है और काफ़ी टेस्टी साग बनता है इसका। और किस तरह से बनाया जाता है मैं आज आप लोगों के साथ ये शेयर करूँगी अपनी रेसिपी सरल बिल्कुल इजी तरीके से। आप लोग आगे वीडियो में बने रहें। मैं इसको बॉईल करूँगी कुकर में एक गिलास पानी डालकर। और ये आराम से वैसे तो कढ़ाई पतीले किसी में भी बॉईल करो आराम से पक जाती है, पर मैं कुकर में कर रही हूँ, आसानी से गल जाएगी और बनाने में आसानी हो जाती है। और मैंने कुकर चढ़ा दिया है, देख सकते हैं एक सीटी आ गई है, दो और सीटी आने दूँगी, तीन सीटी लगाने से बड़ा अच्छा पकता है और जल्दी से तैयार हो जाता है। तो यहाँ देखिए मेरे पास है ये टिम्बर जो हमारे दातुन के काम आते हैं, उसके दाने हैं ये मेरे पास हैं और ये बहुत अच्छा लगता है इसके बीच। अगर आप लोग के पास है तो इसका यूज़ कर सकते हैं आप, अगर नहीं है तब भी ज़्यादा ज़रूरी नहीं है, मेरे पास पड़ा है इसलिए कर रही हूँ इसका यूज़। तो इसमें मसाला ये देखिए, लहसुन और सूखी मिर्च, वो आप जितना आपको ज़रूरत लगे उसके हिसाब से लीजिएगा। और जो टिम्बर के दाने हैं मैं उनको पीस लूँ। अगर आप टिम्बर के दाने डाल रहे हैं तो बिल्कुल ही बारीक पीसिएगा, नहीं तो मुंह में लगता है। लहसुन और सूखी मिर्च को भी मैं कुंडी में पीस कूट दूंगी और थोड़ा दरदरा सा पीसना है इसको। लहसुन और मिर्च को इस तरह से कूटने से बड़ा अच्छा टेस्ट आता है, वैसे तो काट के भी डाल सकते हैं। अब मेरा कुकर ठंडा हो चुका है और मैं खोल दूंगी। पार मैंने कढ़ाई लगा दी है और देखिए इस तरह का हो गया ये, एक गिलास पानी भी सूख चुका है मेरा। और अब इसको इस तरह से घोट देंगे हम। इसको तब तक घोटना है जब तक एक पतला सा साग ना बन जाए, जैसे पालक और सरसों का साग घोटते हैं उसी तरह से घोटना है। वैसे तो ये कंटीलेदार होता है ये साग, और जब हम इसको उबाल देते हैं तो कंटे सारे घुल जाते हैं बिल्कुल से भी। और इसको उठाना भी बड़ा मुश्किल काम होता है और इसको चिमटे की सहायता से ही उठाना होता है और साफ़ भी चिमटे की सहायता से ही करना होता है धोने के लिए। और तो ये देखिए मैंने तड़के के लिए डाल दिया है, जो मैंने लहसुन और सूखी मिर्च पीस के रखी थी वो डाल दिया है। और इसमें ज़्यादा कुछ डालने की ज़रूरत नहीं होती, डायरेक्ट उसी को डालना होता है।
और उसके बाद जब तक वो पक जाते हैं मैं और घोटा लगा रही हूँ। जितना अच्छे से साग घुट जाएगा उतना ही आपका टेस्टी बनेगा। लहसुन और मिर्च का मिक्सचर जैसे ही तेल में पक जाएगा उसके बाद मैंने डाला है गेहूँ का आटा। आप छल्ली का आटा और बेसन कुछ भी डाल सकते हैं। तो मेरे पास ये बेसन भी नहीं था और छल्ली का आटा भी नहीं था, इसलिए मैंने गेहूँ का आटा डाल दिया है थोड़ा सा। और इसको अच्छे से पकने देंगे और उसके बाद डालेंगे हम नमक। और इसमें बाकी कुछ नहीं पड़ता, आप हल्दी भी आप आपकी मर्ज़ी है डाल सकते हैं, नहीं डाल सकते। मुझे हल्दी का कलर इसमें पसंद नहीं आता क्योंकि मुझे ग्रीन कलर ही पसंद आता है, इसलिए मैं हल्दी भी नहीं डाल रही हूँ। और ये देख सकते हैं अब अच्छे से घुल गया है हमारा साग। और इसको इसमें डाल दीजिए कढ़ाई में। जैसे ही आपका आटा अच्छे से भुन जाएगा उसके बाद इसको कढ़ाई में डाल दीजिए। तो डालने के बाद इसमें भी मैं अच्छे से मिक्सर कर रही हूँ। देखिए आटा और जो तड़का है इसको अच्छे से मिक्सर करना है। जितना आप अच्छे से मिक्सर हो करेंगे होगा और उतना ही टेस्टी बनेगा। और इसमें थोड़ा सा पानी भी आप डाल सकते हैं आपको अगर ज़्यादा थिकनेस लगे। वैसे तो थिकनेस ही अच्छी लगती है, गाढ़ी गाढ़ापन ही अच्छा लगता है, पर थोड़ा सा आप पानी डाल सकते हैं अपने अनुसार। और लास्ट में मैं डालूँगी ये जो टिम्बर मैंने पीस के रखा था इसको, इससे बहुत ही अच्छा स्वाद आता है। टिम्बर के दाने डालने के बाद अच्छे से मिक्स कर देंगे हम इसको। और जो बिच्छू बूटी का साग है जितना आप घोटा लगाएंगे जैसे मैंने बताया उतना ही अच्छा बनेगा। आप देख सकते हैं कि मैं कितना अच्छे से घोट रही हूँ इसको, बहुत टेस्टी बनता है, आप लोग ज़रूर बना के खाइएगा। टिम्बर को डालने के बाद ढक्कन लगा के दो से तीन मिनट तक उबलने दीजिएगा। उसके बाद आपका साग बनकर रेडी हो जाएगा। bichhu butti ka saag बनकर बिल्कुल तैयार है। ये देखिए मैं आपको सर्व करके भी दिखा रही हूँ और कितना ग्रीन दिख रहा है, देख लीजिए। मेरे को तो बिल्कुल ग्रीन कलर ही पसंद है, इसलिए मैंने हल्दी वगैरह कुछ नहीं डाला, आप लोगों के सामने ही दिखाया मैंने सब कुछ। काफ़ी स्वाद लगता है। और इसके साथ मैंने सूखी मिर्च फ्राई करना भूल गई थी। सूखी मिर्च काफ़ी टेस्टी लगता है और नेपाल में खाया जाता है बाड़ी के साथ। और मैं भी, हमने भी बाड़ी बनाई थी। आप लोग चावल रोटी किसी चीज़ के साथ भी खा सकते हो, काफ़ी टेस्टी लगेगा। तो फ्रेंड्स कैसी लगी आपको bichubuttisaagkungshika saag की रेसिपी? और मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय। बना के ज़रूर खाइएगा। बाय बाय।